तो हम सभी देखते हैं कि गोकू, वेजीटा, जेरेन और हिट ग्रैंड प्रिष्ट के साथ ट्रेनिंग करने के लिए जाने लगते हैं और तभी गोकू फ्रीजा को भी ग्रैंड प्रिष्ट से ट्रेनिंग करने के लिए कहता है और उसके बाद हम सभी दूसी तरफ देखते है कि कैंसाई ने अपने युनिवर्स का एक वारियर युनिवर्स 7 के उपर हमला करने के लिए भेजा होता है और तभी हम सभी को बीरस और वीस का सीन दिखाया जाता है जो की प्लैनेट अर्थ में होते हैं और हम सभी देखते कि वीस गोहान को ट्रेन कर रहा होता है और दूसी तरफ बीरस ट्रंक्स गोटेन और माजीन बू को ट्रेन कर रहा होता है और साथ में युनिवर्स 7 के काफी सारे वोरियर्स अपने अपने ट्रेनिंग को चालू कर चुके होते हैं और तभी हम सभी देखते हैं बीरस को जो की वीस से कहता है नजाने क्यों वीस लेकिन मुझे कुछ सही नहीं लग रहा जिसके उपर वीस भी कहता है हाँ लूट बीरस मुझे ये बात समझ में नहीं आरी कि अगर Mother of All Angel और वो सारे वापस से existence में लूट चुके हैं तो वो इतन जादा समय क्यों लगा रहे हैं हमारे उपर हमला करने के लिए जिसके उपर वीरस कहता है मुझे भी यही शक है उनका इरादा कुछ और ना हो हो सकता है कि वो हमें बेवकूफ बना के अपने किसी और प्लैन में ही काम कर रहे हूं जिसके उपर तभी हम सभी देखते हैं कि वीस और वीरस उन सभी को वापस से ट्रेन करने लगते हैं और धीर धीरे कुछ समय बीटा जाता है और तभी वीस और वीरस को एक काफी बड़ी एनरजी का ऐसास होने लगता है और ये देखे वो दोनों ही काफी जादा चौक जाते है और वीस कहता है माई लॉड बीरस क्या आपको उन शक्तियों का एहसास हो रहा है जिसके उपर बीरस भी कहता है हावीस लगता है कि कोई यहाँ पर आ रहा है लेकिन वो कौन हो सकता है और तभी हम सभी देखते कि प्लैनेट अर्थ में काफी बड़ा हमला आके सीधा टकराता है जिससे वहाँ पर एक काफी बड़ा दमाका होता है और वो सभी उस अटेक से बड़ी मुश्किल सही बच पाते है जो देखे वो सारी लोग काफी ज़्यादा है और गोहन कहता है क्या आके ये किस ने किया किस की इतनी हिमत जिसके अपर थबी हम सभी देखतें वहाँ पर एक शक्स आता है और वो कहता है क्या ये वही सेवन्थ यूनिवर्स का प्लैनेट अर्थ है जहां पर वो सभी वारियर्स रहते हैं जिन्होंने टूर्नामेंट ओफ पावर को जीता था और ये बास उनके वहाँ पर मुझूद सारे शक्स काफी ज़्यादा है और बीरस कहता है मुझे लगा ही था कि वो लोग चुप नहीं बैठने वाले और आकिरकार उन्होंने अपनी पहली चाल चल दी है जिसके उपर वो शक्स बीरस की तरफ अपना हमला करते हुए कहता है तो लगता है कि तुमें इस यूनिवर्स के गाड अफ डिस्ट्रक्शन हो और मुझे ज़्यादा हैरानी नहीं हुई तुम अपने यूनिवर्स के वारियर्स को बच जाने के लिए यहाँ पर हो जिसके उपर वीरस उस शक्स के सामने जाके खड़ा होता है और वीरस कहता है तुमें मालूम भी है कि आखिर तुम किस के सामने खड़े हो और तुम किस से बात कर रहे हो जिसके उपर वीरस कहता है कि वो सारी लोग काफी जादा हैरान होते हैं और गुवान कहता है क्या यह इसने कैसे किया लॉर्ड पीरस को एक हमले पर इसने दूर कैसे फेक दिया जिसके उपर वो शक्स कहता है तो तेयार हो जाओ God of Destruction क्योंकि मैं सबसे पहले तुम्हें अपना शिकार बनाने वाला हूँ और उसके बाद इस युनिवर्स के अंदर रहने वाले एक एक शक्स को माई लॉर्ड कैंसाई के कहने पे मैं खतम कर दूँगा लेकिन तभी हम सबी देखते वीस सामने आ जाता है और वो कहता है मैं तुम्हें बता दूँ कि माई लॉर्ड बीरस से उलजने से पहले तुम्हें मुझसे निपटना पड़ेगा जिसके ओपर बीरस कहता है रुक जाओ वीस इसने मुझे चैलेंज किया है तो मैं इससे बताऊंगा कि आकरकार असली God of Destruction की ताकत क्या होती है और तभी दूसी तरफ हम सबी को Grand Priest का स्थीन दिखाया जाता है और हम सबी देखते कि Goku, Vegeta, Jiren और Hit फ्रीजा के स्पेशिप के सामने खड़े होते हैं और तभी Goku कहता है हेई Frieza, स्पेशिप से बाहर आओ, हमें तुमसे कुछ काम है और ये आवा सुनके Frieza कहता है और ये कहने के बाद, जैसे Frieza अपनी स्पेशिप से बाहर निकलता है, वो Grand Priest को देख के कहता है क्या, ये तू वही Angel है ना, जिसके उपर Grand Priest कहते है Frieza, Tournament of Power के बाद, हमें मिले काफी समय हो चुका है, तो क्या तुम हमारे साथ चलना चाहोगे जिसके उपर Goku सारी बाते Frieza को बताने लगता है, और Frieza कहता है क्या, क्या सच में Goku, तुमें इन सब पे बेरी ज़रत है, लेकिन शायद तुम प्लीज कहना भूल गए हो जिसके उपर Vegeta कहता है मैं तुमें बता दो Frieza, कि अगर तुम ऐसे ही बात करते रहोगे, तो मैं तुमें अभी के अभी खटम कर दूँगा जिसके उपर Frieza कहता है शात हो जाओ वे जीटा, मैंने तो तुम से सब इतना ही कहा, कि तुम मुझे अपने साथ अगर लेड़ के चल रहे हो, तो तुम मुझे कुछ न कुछ दे सकते हो जिसके उपर Grand Prix कहते है Frieza, मेरी बात को द्यान से सुनो, शायद तुम्हें ये बात मजाक लग लिए होगी लेकिन इस समय पे, जो Multiverse के अंदर खत्रा मंडरा रहा है, वो कोई चोटा मोटा खत्रा नहीं है Mother of All Angel के अंसाया चुकी है और उसके अलावा, बाकी के God of Destruction, युनिवर्स 13 से लेके, युनिवर्स 19 तक का Dark Empire लोट चुका है जो सुनके Frieza कहता है ओ, तो लगता है कि ये को सीरियस मामला है, जिस वज़े से आप लोगों क्यों मेरी जरत पड़ी है तो चिंता मत करो, Emperor Frieza आपकी मदद के लिए हाजिर है Grand Priest तो चलो, मैं आपके साथ आने के लिए तयार हूँ और तभी हम सभी देखते ही Grand Priest अपने साथ Frieza को भी लेके ट्रेनिंग करने के लिए जाने लगते हैं और Frieza तभी मनी मन कहता है ये मौका भला मैं कैसे चोड़ सकता हूँ Grand Priest के साथ अगर मैं ट्रेनिंग करूँगा तो मैं और भी ज़्याद शक्ति शाली हो जाऊँगा उसके बाद इन बंदरों को भला मेर से बचाने वाला और कौन होगा जिसके बाद हम सभी देखते एक Grand Priest उन सभी को एक अलग सी जगे पर लेके जाते हैं जहाँ पर वो सभी अपनी ट्रेनिंग को स्टार्ट करने लगते हैं और दीर दीरे करके वाँपे काफी ज्यादा लंबा समय बीचता रहता है और Grand Priest बताते हैं मैं तुम सभी को बता दूं कि ये जगे देखने में भले तुम्हें याम जगा लगरी हो लेकिन मैं आप सभी को बता दूं कि बाहर का एक घंटा यहाँ पर कई दिनों के बराबर है तो इसलिए यहाँ पर हम सभी ट्रेनिंग करके और और भी ज़्यादा सकती शारी बन सकते हैं जिसके उपर गोको कहता है क्या बात है ये तो एकदम दर्ती के टाइम चेंबर के जैसा है और यह कहने के बाद वो सभी आपस में वाँ पर ग्रैन पीश्ट के साथ में ट्रेनिंग करने लगते हैं दूसी तरफ हम सभी देखते हैं बीरस को जो कि उस शक्स के सामने खड़ा होता है और वो शक्स कहता है लगता नहीं है कि तुमारे पास सच में गौड ओफ डिश्ट्रक्शन जैसी ताकत होगी तो आज जाओ क्यों न तुम मेरा सामना करो जिसके उपर बीरस कहता है तुम बहुत बड़े बेवकूफ हो तुमें नहीं पता कि तुम किस से उलजने जा रहे हो और ये कहने के बाद बीरस और वो शक्स एक दूसरी के उपर अपना हमला करने के लिए जाते हैं जिससे वहाँ पर एक काफी बड़ा धमाक होता है और वीस कहता है लगता है कि इनमें कुछ ना कुछ प्लैन जरूर बना रखा है इसलिए तो ये यहाँ पर आया है जिसके उपर हम सबी देखते कि बीरस और उशक्स की एक काफी बड़ी फाइचन लगती है और वो लगातार बीरस के उपर एक बाद अपने काफी सारे हमले करता है जिससे बीरस बड़ी आसानी से बहसता रहता है और वो तबी एक काफी जोड़दार पंच लगाता है उस शक्स के जिससे वो शक्स काफी दूर जाके गिरता है और वीरस कहता है क्या हुआ अब इता तुम बहुत भड़ी बाते कर रहे थे तो अब मैं तो मैं दिखाता हूँ कि मेरी ताकते कितनी है और ये कहने के बाद वीरस अपनी ताकत को अप करके उसके तरफ अटैक करने के लिए चार्ज कर देता है लेकिन वो शक्स बीरस के हमले से बड़ी आसानी से बचके बीरस के उपर एक काफी जोड़दर अटैक करता है जिससे बीरस काफी दूर जाके गिरता है और इस अटैक से बीरस को भी काफी जादा चोटे लगती है और तबी गोहान कहता है नहीं लाट बीरस लगता है कि मुझे लाट बीरस के मदद करने के लिए जाना होगा जिसके उपर वीज तबी गोहान को रोक देता है और वो कहता है गोहान तुम ऐसे नहीं जा सकते जरा उस शक्स को देखो उसके पावर इस समय काफी जादा है क्योंकि वो खुद लाट बीरस के साथ में लड़ रहा है और तुम्हें शायद नहीं पता कि लाट बीरस अभी 12 यूनिवर्स में सबसे शक्तिशाली गॉर्ड अफ डिस्टक्सन है और अगर वो लाट बीरस का साथ ना कर रहा है तो तुम्हें इस समय बीच में नहीं जाना चाहिए तुम लाट बीरस के उपर अपना बरोसा कर सकते हो जिसके उपर बीरस को गुसाने लगता है और वो कहता है क्या आकिर यह इतना ज़्यादा शक्तिशाली लेकिन कैसे और मैं इस मौक्य को जायन नहीं जाने दे सकता बहुती चल्दी एक काफी बड़ी वोर होने वाली है और मैं इसके सामने अपने सारी ताकत नहीं लगाने वाला तो इसलिए मुझे इससे एक जटके में खतम करना होगा और यह कहने के बाद वीरस अपनी ताकतों को और भी ज़्यादा बढ़ाने लगता है और वो लगातार उस शक्स के उपर अपने अटाइक करने लगता है और वीरस कुछी पल में उस शक्स की आलत एकदम मरने जैसी कर देता है लेकिन अभी भी वो शक्स सरिफ हसता रहता है और वीरस कहता है तो देखा तुमने मेरी असली ताकत मैं तुमें बता दूँ कि अगर तुमने कैन्साई से पूछा होता मेरा नाम है बीरस और ये कहने के बाद बीरस अपने काफी बड़ा हमला सीधा उस शक्स के उपर कर देता है जिससे वो शक्स काफी ज़्यादा घबरा जाता है लेकिन तभी वो काफी जोड़ जोड़ से इसने लगता है और ये देखे वो सारे ही लोग काफी ज़्यादा है और तब ही वो शक्स कहता है तो आकिरकार ये समय आ चुका जब मैं फाइनली कतम होंगा और मैं तुम्हें बता दू बीरस कि मैं यहाँ पर सिर्फ ऐसे ही नहीं आया था मैं यहाँ पर एक सूसाइड मिसन के लिए आये था और जैसे ही मैं मारा जाओंगा माई लॉट के इंसाई को इसके बारे में सब पता चल जाएगा और तब ही सीधा जंग चालू हो जाएगी और यह कहने के बाद बीरस काफी ज्यादा है और तबी हम सभी देखतें वहाँपर एक काफी बड़ा धमाका होता है जिससे वो शक्त सोईग पर मारा जाता है और यह सभी देख के वीस कहता है नहीं लाट बीरस हमें इन सब को समझने में काफी बड़ी गलती होगी तो अब मुझे जल्दी से ग्रैंड प्रिष्ट के पास ये सभी संदेश पहुचाना पड़ेगा और ये कहने के बाल वीस वहां से निकल जाता है और हम सभी देखते हैं ग्रैंड प्रिष्ट को जो कि उन सभी की ट्रेनिंग को शुरू करवा चुके होते हैं लेकिन तभी वहां पर वीस पहुंचता है और वीस सारी बाते ग्रैंड प्रिष्ट को बता देता है जो सुनके वेजीटा कहता है मुझे लगाई था कि आखिर वो सभी चुप कैसे बैठ सकते हैं उन्हें इतना बड़ा मौका मिला है वो भी पतानी कि इतने समय के बाद जिसके उपर गोकु भी कहता है हावी जीटा तुम एकदम सही कह रहे हो और अगर ऐसा है तो वो बहुत ही जल्दी हमारे उपर हमला करने वाले होंगे जिसके उपर ग्रैंड प्रिष्ट कहते हैं बस बहुत हो गया हमें ये ट्रेनिंग अभी रोकनी पड़ेगी क्योंकि मुझे मैसूस हो रहा है कि बहुत बड़ी शक्ती हमारे मल्टी वर्स की तरफ आ रही है और वो सभी तेयार है जंग के लिए जिसके बाद हम सभी को कैंसाई का सीन दिखाया जाता है जो कि कहती है उन लोगों को क्या लगा था कि हम इतने समय के बाद आए हैं तो ये मौका हम ऐसे ही जाया जाने देंगे जिसके अपर तबी हम सभी देखते कैंसाई के पास में सारी सूपर ड्राइगन बोस होती है और वो कहती है तो आप समय आ चुका है मेरे उस प्लैन को आजमाने का और उसके पाद सारे बारा यूनिवर्स का मल्टिवर्स हमेशा हमेशा के लिए हमारे डार्क एमपायर के कदमों में होगा